Hello everyone, welcome to all of you. This is Anju Maurya और आज की टॉपिक में हम आपको Stamens का Cohesion और Adhesion बताएंगे और आ, हम बताएंगे कि स्टेमन पॉलीएंड्रस भी हो सकता है, मतलब फ्री भी। स्टेमन क्या होते हैं? स्टेमन जो है वो unit of male reproductive system, male reproductive structure को एंड्रीसियम कहते हैं और एंड्रीशियम की यूनिट स्टेमन होती है। अब देखिए ये जो स्टमन है वो स्टमन, एक स्टमन में तीन पार्ट भी होते हैं, इसके बारे में भी हम आपको डिस्कशन कर देते हैं। एक स्टमन में एंथर लोब होते हैं और इसके साथ-साथ आपके पास फिलामेंट होता है और फिलामेंट और एंथर के बीच में कनेक्टिव होता है। अब हम ये देखेंगे कि जो स्टमन होते हैं, स्टमन हो सकता है कि ये फ्री हो, ठीक है, और हो सकता है कि ये फ्यूज्ड हो। अगर ये फ्री हैं तो इसको हम पॉलीएंड्रस कंडीशन कहते हैं। वेरी वेरी आईएमपी यहाँ लिखा हुआ है। और पॉलीएंड्रस कंडीशन में भी आपको हम बता रहे हैं टेट्राडाइनेमस और डाईडाइनेमस कंडीशन के बारे में डिस्कशन करेंगे। देखिए जो टेट्राडाइनेमस कंडीशन है उसमें सिक्स स्टेमन पाए जाते हैं। टेट्रा मतलब चार, डायनेमस मतलब दो, और डाईडाइनेमस में चार स्टेमन होते हैं। डाई मतलब दो, डायनेमस मतलब दो, मतलब चार स्टेमन। सबसे पहली चीज टेट्राडाइनेमस ब्रेसिकेसी और डाईडाइनेमस लेबिएसी फैमिली का फीचर है। ब्रेसिकेसी मतलब मस्टर्ड फैमिली और लेबिएसी मतलब साल्विया, ऑसिमम, ये सब आपके ऑसिमम फैमिली हो गया। देखिए जो टेट्राडाइनेमस है सिक्स स्टेमन में से दो आउटर शॉर्ट होते हैं और चार इनर लॉन्ग होते हैं, जहां की हमने ये बनाया हुआ है। फोर स्टेमन में से दो आउटर लॉन्ग होते हैं और दो इनर शॉर्ट होते हैं, थोड़ा उल्टा है, इसको याद रख लीजिएगा। तो ये पॉलीएंड्री कंडीशन हो गया। पॉली का मतलब ये होता है फ्री और एंड्रस का मतलब स्टमन। अगर ये देखो आप यहाँ पे आपको कहीं भी स्टमन फ्यूज्ड नहीं दिखेंगे। अब चलते हैं, अगर स्टमन फ्यूज्ड है तो इस फ्यूज्ड कंडीशन में आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा। देखिए फ्यूज्ड स्टमन हो सकता है कि फ्यूज टुगेदर, आपस में फ्यूज्ड हो। आपस में फ्यूज्ड मतलब Cohesion ऑफ स्टेमन, आपस मतलब स्टेमन स्टेमन से ही फ्यूज हो, तो इसको हम Cohesion ऑफ स्टेमन कहते हैं। और फ्यूज्ड विद अदर पार्ट मतलब फ्लावर के अदर पार्ट, चाहे हो सकता है वो सेपल से या पेटल से या, अ, कार्पल से, मतलब फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर से फ्यूज हो सकता है स्टेमन, तो इसको हम लोग Adhesion of Stamens कहा जाता है। सबसे पहले will discuss about the cohesion of stamen. Cohesion of stamen में देखिए होता है, अगर स्टेमन बस और बस फिलामेंट से फ्यूज हो, मतलब ये इनके फिलामेंट हैं और फिलामेंट से फ्यूज हो, एंथर लोब फ्री हो, तो इसको हम लोग एडेल्फी कहते हैं। और अगर बस एंथर से फ्यूज्ड हो और फिलामेंट फ्री हो तो इसको हम सिंजीनिशियस कहते हैं, ठीक है, सिंजीनिशियस कंडीशन कहते हैं। और हो सकता है कि ये एंथर और फिलामेंट दोनों से फ्यूज्ड हो तो इसको हम सिनएंड्रस कंडीशन कहते हैं। तो देखिए सिनजिनीशियस तो आपका कंपोजिटी फैमिली में देखने को मिलता है, इसको लिख भी लीजिएगा, fused only by anther, filament free होते हैं। कंपोजिटी में, कंपोजिटी में सिनजिनीशियस, जीनीशियस को जीनियस से याद रखिए, जीनियस से हेड, हेड मतलब जिनका ब्रेन डेवलप है वो जीनियस है। हेड, हेड मतलब हेड इन्फ्लोरेसेंस कहाँ होता है, हेड इन्फ्लोरेसेंस आपको कंपोजिटी फैमिली में देखने को मिलता है। तो इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं। सिनएंड्रस आपको कुकरबिटेसी फैमिली में देखने को मिलता है। अब हम आपको एडेल्फी के बारे में डिस्कशन करेंगे, ट्रिक के साथ भी बताएँगे। एडेल्फी में देखिए, एडेल्फी हमें तीन तरीके का देखने को मिलता है। एडेल्फी का मतलब अगर stamen fused only by filament, stamen बस और बस फिलामेंट से फ्यूज्ड हैं तो इसको हम एडेल्फी कहेंगे, जिसमें कि आपको मोनाडेल्फस कंडीशन, डाइडेल्फस कंडीशन और पॉलीडेल्फस कंडीशन देखने को मिल सकता है। मोनाडेल्फस का मतलब सारे स्टेमन के जो फिलामेंट हैं सब एक बंडल बना लेते हैं, फ्यूज होके वन बंडल बना लेते हैं। डाइडेल्फस का मतलब दो बंडल में प्रेजेंट है और मेनी बंडल मतलब पॉलीएडेल्फस, लेकिन फिलामेंट आपस में फ्यूज हैं, एंथर लोब नहीं। तो याद रखना, इसको याद करने का तरीका है करोड़पति मोना मालविया, इसका ट्रिक हमने बनाया है, करोड़पति मोना मालविया दो केजी बीन और पी मार्केट जाती है और मेनी सिट्रस खरीद कर लाती है। दो केजी पी, अब करोड़पति मोना मालविया एक में कर दीजिए, दो केजी बीन और पी एक में कर दीजिए, मेनी सिट्रस को एक में कर दीजिए। तो मोना से मोना से मोनाडेल्फस, करोड़पति से क्रोटलेरिया और मालविया मतलब मालवेसी फैमिली, मालवेसी फैमिली में मोनाडेल्फस कंडीशन देखने मिलता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चाइना रोज, हिबिस्कस, ये सब इसमें आएगा, गॉसिपियम, लेडी फिंगर, ठीक। डाइडेल्फस, अब देखो दो केजी बीन और पी, दो मतलब डाइडेल्फस, बीन पी ये सब लेग्यूमिनेसी फैमिली में आते हैं। तो diadelphous condition nine plus one arrangement देखने को मिलता है आपको लेग्यूमिनेसी फैमिली में, दो बंडल में फिलामेंट होते हैं। और पॉलीएडल्फस मेनी, मेनी मतलब पॉली, सिट्रस, सिट्रस और ऑरेंज हो गया आपका, लेमन और ऑरेंज, ये पॉलीएडल्फस कंडीशन है। तो एडेल्फी आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। बाकी सिंजिनीशियस हमने बता ही दिया, sunflower, Compositae, fused only by anther, और सिनेंड्रस मतलब fused by filament and anther both, that is the Cucurbitaceae. अब ये तो हमारा था Cohesion of Stamens. आते हैं Adhesion of Stamens. Adhesion का मतलब अगर ये स्टेमन अपने किसी दूसरे पार्ट मतलब अपने फ्लावर के दूसरे मेंबर से अटैच्ड है तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं Adhesion. जैसे episepalous, stamen fused with sepal, ये grevillea plant, grevillea epipetalous, stamen fused with petal, that is Solanaceae, Malvaceae, Compositae में। ईपीटेपलस या epiphyllous, stamen fused with the perianth, perianth जो है उसकी यूनिट टेपल होती है। जब कैलिक्स करोला अनडिफरेंशिएटेड होते हैं मोनोकॉट में, उसको पेरियंथ कहा जाता है। ये लिलिएसी हो गया। और गाइनेंड्रस फ्यूज्ड विद कार्पल या पिस्टिल, मतलब ये गाइनीशियम से अटैच्ड है, जैसे एरिस्टोलोकिया। और एक, एक कंडीशन आपको गाइनोस्टीजियम कंडीशन देखने को मिलता है। गाइनोस्टीजियम बहुत इंपॉर्टेंट है। कैलाट्रॉपिस मतलब मिल्कवीड एपोसाइनेसी में देखने मिलता है। Stamen fused with style, stamen style से फ्यूज है। देखो ये हो आपका क्या हो जाता है, स्टिग्मा, फिर ये स्टाइल, फिर ये ओवरी। तो अगर स्टमन स्टाइल से फ्यूज्ड है तो गाइनोस्टीजियम कंडीशन कहते हैं। और ये कैलाट्रॉपिस का फीचर है, मिल्कवीड एपोसाइनेसी फैमिली का मेंबर है। तो ये आई होप कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक टर्म स्टेमिनोड, स्टेमिनोड का मतलब होता है स्टेराइल एंथर। स्टेराइल एंथर का मतलब एंथर तो है लेकिन उसमें कोई पॉलन ग्रेन नहीं है होता है, ठीक है, इसको स्टेराइल कहते हैं। जैसे ये किसका फीचर है, आपको ये लेबिएटी फैमिली मतलब ऑसिमम सेल्विया में देखने मिलेगा। और सीजल पिन्नोइडी, जब आप फैबेसी फैमिली में जाएंगे तो वहाँ पे आपको एक सब फैमिली सीजल पिन्नोइडी देखने मिलता है, जिसमें कैशिया, गुलमोहर ये सब आते हैं। तो कैशिया, गुलमोहर मतलब सीजल पिन्नोइडी में, और लेबिटी फैमिली में आपको स्टेमिनोड मतलब स्टेराइल एंथर देखने को मिलता है। आई होप कि आज के वीडियो में आपको एडेल्फी, अ, मतलब समझ में आ गया होगा, सिंजीनियस, सिनेंड्रस, Cohesion और पॉलीएंड्रस कंडीशन, ठीक है ना। इसके अलावा Adhesion of Stamens, तो आप इसे बहुत अच्छे से बेहतर तरीके से इसको नोट कर लीजिए। आप अगर किसी भी स्टेट से हैं, आपको Biology के, अ, एक, अ, जो है कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करनी है, TGT, PGT, LT, GIC, MSc, BSc, ठीक है ना, EMRS, NVS, KVS, assistant professor, BPSC, Jharkhand, RPSC, कहीं से भी आप हैं तो आप जो है हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं, हमारे कोर्सेज से जुड़ सकते हैं, हमारे टेस्ट सीरीज से जुड़ सकते हैं, जो कि हमारे एप्लीकेशन पे अव-, अवेलेबल है। हमारे दोनों चैनल पे आप हमारे डेमो क्लासेस देख सकते हैं, लाइक आप, अ, चंद्रा क्लासेस प्रयागराज या फिर, अ, Science Planet, दोनों चैनल पे आप हमारे वीडियो डेमो क्लासेस देख सकते हो। Okay, all the best, bye bye सभी को, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।